Raven ui का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे Redmi के Note 11 डिवाइस के लिए आ चुका है और आज इस वीडियो में इसके बारे में करने वाले हैं पूरी डिटेल आपके साथ शेयर कि क्या कुछ यहाँ पे कस्टमाइजेशन मिलता है और क्या इसे आपको यूज करना चाहिए या नहीं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब। और इसी तरह का कस्टम रोम का रेगुलर वीडियो मैं अपने सेकंड चैनल पे लेके आता हूँ, तो इस डिवाइस से रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो भाई सेकेंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को विश करना चाहता हूँ भाई हैप्पी दिवाली। और मैं चाहूँगा कि इसी तरह आपके लाइफ में हमेशा खुशियाँ बनी रहे और हमेशा हर एक पर्व त्यौहार आप काफ़ी अच्छे तरीके से मनाओ। और सिर्फ पर्व त्यौहार क्यों, आपका जो डेली लाइफ है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा खुशियों से भरा हुआ रहे, कभी आपको तकलीफ़ ना हो। और ये मेरी दिल से दुआ है आप सभी के लिए। और मैं चाहूँगा कि भाई एक छोटी सी दुआ आप मेरे लिए भी करो कि भाई जो वीडियो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ उसे आप शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, ताकि आज के डेट में मेरा हंड्रेड के का फैमिली कंप्लीट हो जाए, ताकि एक मेरा छोटा सा गिफ्ट हो जाए आप लोगों की तरफ से, स्पेशली मेरे लिए। क्योंकि भाई बस कुछ ही और नंबर की ज़रूरत है, यानी हमारा हंड्रेड के का जो फैमिली है ना वो आज कंप्लीट हो जाएगा अगर आप थोड़ा सा सपोर्ट दिखाते हो तो। तो चलिए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। जहाँ पे आप देखोगे कि जो हमारा माई डिवाइस है यहाँ पे Raven ui का एक नया सा लुक आपको देखने को मिलता है, जो कि इस बार चेंज किया गया है और देखने में अच्छा लगता है। मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ Redmi का Note 11। आपके पास ग्लोबल वाला एन एफ सी एडिशन है उसमें भी इसे डाल सकते हो। यहाँ पे आपको Raven का MIUI 13 देखने को मिलता है जो कि स्टेबल है, और Raven का जो वर्जन है वो है UI 6.0 enhance वाला। और यहाँ पे आपको इसका स्टोरेज डिटेल देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आप देखोगे हल्का फुल्का जो यहाँ पे चेंज किया गया है और मोनेट इफेक्ट यहाँ पे कुछ ज़्यादा है जो डाला गया है, जो कि देखने में अच्छा लगता है। ऑल एस्पेक्ट्स के अंदर आपको देखने को मिलता है Android 12, जो कि अभी तक इसका ऑफिशियली पब्लिक रूप से सभी को तो मिला नहीं है, बस एक बार टेस्टिंग वाला आया था उसके बाद गायब हो गया, कहाँ पे कुछ अता पता नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिक्स मंथ का है जो देखने को मिलता है, जो कि हमारा सिक्योरिटी पैच है। ये 13.0.2 पे है जो फिलहाल यहाँ पे रन कर रहा है। प्रीफ का यहाँ पे कर्नल यूज किया गया है। और स्मूथनेस की बात करें ना तो काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे स्मूथनेस आपको मिल जाता है, जो कि भाई मुझे रियली में पसंद आया। यहाँ पे इसके खुद के कस्टमाइजेशन है, लेकिन उसके पहले बाकी दो चीज़ों पे हम नज़र डालते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिल जाता है, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग जहाँ पे मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट आपको मिल जाएगा, तो जो भी आप लैंग्वेज यूज करना चाहते हो वो आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, दिक्कत नहीं आएगा। वन हंड्रेड आपको वर्किंग मिलता है। मेमोरी एक्सटेंशन यहाँ पे थ्री जी बी ऐड किया गया है, क्योंकि इस डिवाइस में by default only one G B मिलता है जो मेरे पास है, क्योंकि मेरा यहाँ पे फोर जी वाला है ना कि सिक्स जी बी वाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वही क्लियर स्पीकर वगैरह। ऐप्स के अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है। बैटरी जितना मैंने यूज़ किया उसके हिसाब से बैकअप मुझे काफ़ी अच्छा मिल रहा है, तो मैं यहाँ पे बैटरी से रिलेटेड कोई शिकायत नहीं करना चाहूँगा। सिक्योरिटी के अंदर आपको यहाँ पे चाइना वाले जो सारे फीचर्स मिलते हैं ना वो सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही और परफेक्ट है। उसके बाद यहाँ पे आपका फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट वर्किंग है और मोनेट की वजह से देख सकते हो किस तरीके से कलर देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा लगा।
एडवांस वाला आपको यहाँ पे लॉन्चर मिलता है, जहाँ पे नेपबार वगैरह आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे क्लासिक वगैरह आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। ग्लोबल आप चाहो तो यहाँ पे विजेट्स वगैरह रख सकते हो, यानी इसे डिसेबल कर सकते हो डिफ़ॉल्ट वाले को। एनिमेशन कंट्रोल कर सकते हो, ब्लर कर सकते हो फोल्डर के अंदर, नेम को रनिंग में डाल सकते हो। यहाँ पे आपको रिसेंट को चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, जो कि यहाँ पे दो तीन ऑप्शन दिए गए हैं। साथ साथ उससे रिलेटेड कुछ कस्टमाइजेशन भी आप कर सकते हो, जैसे कि टैब को छोटा या बड़ा करना, नाम वगैरह हटाना और बाकी अदर चीज़ें। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे कि भाई यहाँ पे आइकन बीच में आ चुका है, नाम गायब है और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट हल्का फुल्का आपको यहाँ पे लैग दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि भाई ये फोर जी वाला डिवाइस है और इसमें इतना एडवांस फीचर्स ऐड किया गया है, तो हल्का सा तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे iOS वाले में थोड़ा सा दिक्कत आता है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं। उसके बाद यहाँ पे ग्लोबल आइकन भी आप चाहो तो यहाँ पे ऑन एंड ऑफ कर सकते हो एनिमेशन वगैरह का। ऐसे भी यहाँ पे ऐप ओपनिंग एंड क्लोजिंग का आपको एनिमेशन मिलता है, जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल है, जो कि भाई बहुत सारे डिवाइसेज में देखने को नहीं मिलता ऑफिशियली, बट इस मोड की तरफ से आपको मिल जाता है। नोटिफिकेशन के अंदर ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया गया, वही सारे डिफॉल्ट आपको सेटिंग्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, तो इसे हम इग्नोर करते हैं और आगे बढ़ते हैं। जहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो कि हमारा साउंड का प्रोफाइल, और यहाँ पे मोड की वजह से ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, और यहाँ पे भी ज़्यादा कुछ ऐड नहीं है, डिफॉल्ट वाली चीज़ें हैं। डार्क मोड आपका यहाँ पे वर्किंग रहता है, तो आप इंडिविजुअल डार्क मोड का बेनिफिट यहाँ पे ले पाओगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाला। और उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है रिफ्रेश रेट का जो नया वाला यूआई है वो दिया गया है। एआई इंजन भी है, बट हमारे काम का नहीं होने वाला या कुछ भी, बस दिखाने के लिए है। और ऑलवेज ऑन में यहाँ पे लिमिटेशन को हटा दिया गया है, जहाँ पे आप चाहो तो अनलिमिटेड यहाँ पे इसे यूज कर सकते हो, जो कि भाई मुझे काफ़ी सही लगा कि ये चीज़ें यहाँ पे हटा दी गई है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट टेन सेकेंड का ही मिलता है। बाकी सारे सेटिंग यहाँ पे आपको वही सेम टू सेम देखने को मिलेंगे, जिसमें कोई चेंज नहीं किया गया। वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन तो भाई आपको पता ही है, पहले जैसा ही है, बट डिफ़ॉल्ट वाला वॉलपेपर यहाँ पे चेंज आपको देखने को मिलता है, जो कि भाई बिल्कुल ही दिवाली जैसा नज़र आता है, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। अब आते हैं यहाँ पे Raven ui के फीचर्स के ऊपर, यानी जो हमारा स्पेशल फीचर्स था ना, वही आपको यहाँ पे जो देखने को मिलता है, जहाँ पे एंटी फ्लिकर एक एक्स्ट्रा ऐड किया गया है, जो कि बहुत सारे लोगों को इसकी ज़रूरत होती है, तो यहाँ पे आप उसे यूज कर सकते हो, एक्स्ट्रा डीम आप कर सकते हो डिस्प्ले को अगर आपको लो लाइट यूज करना पसंद है तो। यहाँ पे प्राइवेसी वाला ऑप्शन मिल जाता है, जो कि स्पेशली ये चाइना वाले डिवाइसेज में नज़र आता है, बट यहाँ पे ऐड किया गया है तो अच्छी बात है। Miui lab, second space और फ्लोटिंग विंडो वगैरह देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको मिसिंग दिखाई दे रहा होगा, जो कि साइड बार है, और पता नहीं किस कोने में घुसाया गया है, लेकिन आप जब यहाँ पे सर्च करोगे साइड बार तो वो आपको देखने को मिलता है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे मैंने साइड बार किया तो दिखाई दे रहा है Raven ui features and उसके बाद यहाँ पे साइड बार, बट नज़र मुझे नहीं आया। तो सर्च बार में इस तरीके से सर्च करने के बाद ये सामने आ जाएगा, जहाँ से आप इसे ऑन कर सकते हो और बाकी जगह पर रख सकते हो। बट यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट का ऑप्शन मिलता है, यानी ये स्टेबल वाला फीचर्स है, ज़्यादा एडवांस इसे है जो नहीं रखा गया। और Raven ui features के अंदर आपको दिखाई देता है साइड बार, जो कि ये रहा, और यहाँ पे इन करें तो साइड बार आपको कहीं पे नज़र नहीं आता, तो है बट दिखाई नहीं दे रहा है। अब किस कोने में घुस गया है भाई मुझे पता नहीं है, होगा कहीं ना कहीं किसी ना किसी कोने में, तो आप देख लेना और आप चाहो तो बता देना। बट यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो वाला आपको फीचर्स जो है देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। कैमरा का नया यूआई यहाँ पे ऐड किया गया है, लेकिन यहाँ पे लाइका नहीं है और कैमरा अच्छे से हमारा काम करता है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आपको Miui का डायलर मिलता है, यानी कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह कर पाओगे, क्योंकि ऑफिशियली तो हमें गूगल का डायलर मिल जाता था, और यहाँ पे Miui 14 वाले आपको विजट सपोर्ट मिल जाते हैं, जहाँ पे रिकमेंडेशन और कैटेगरी वगैरह दिया गया है। और यहाँ पे चाइना वाले लुक दिखाई देते हैं क्योंकि चाइना को ही मॉडिफाइड किया गया है। और यहाँ पे प्लस का साइन नहीं है क्योंकि यहाँ पे इतने ही डिफॉल्ट आपको मिलते हैं विजेट्स, तो बाकी एक्स्ट्रा आप ऐड नहीं कर पाओगे। यहाँ पे जो आपको देखने को मिलता है म्यूजिक प्लेयर वगैरह का विजेट्स ना भाई काफ़ी कमाल का है। यहाँ पे टैप करते ही क्लॉक ओपन हो जाता है, डेट पे यहाँ पे क्लिक करते हैं आपका कैलेंडर है जो ओपन हो जाता है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा है जो यहाँ पे आईफोन टाइप का लुक नज़र आता है। कंट्रोल सेंटर भी यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा मिलता है नई वे के साथ, जो कि सही लगा मुझे। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इसके स्लाइडर की, जो कि हमारा वॉल्यूम स्लाइडर है, तो आप देख सकते हो बिल्कुल डिफरेंट लुक में नजर आता है, जो कि देख के मुझे काफ़ी अच्छा लगा। वहीं पे पावर मेनू आपको एडवांस वाला देखने को मिलेगा, जो कि ये भी मुझे पसंद आया। अब बात करते हैं इसके थोड़े बहुत परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट की। और यहाँ पे जो हमारा फाइल मैनेजर है ना, इसका थोड़ा सा कलर है जो चेंज किया गया है, जो कि देख के काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये है हमारा परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट, जो कि आपको दिखाई देता है गीकबेंच का रिजल्ट, जो कि काफ़ी अच्छा खासा है। अनदर यहाँ पे अनटूटू भी काफ़ी अच्छा आया है और जीपीयू ने भी इस बार स्कोर किया है। और यहाँ पे 100 पे डालने के बाद ये है हमारा सीपीयू थ्रोटल, जो कि ओवरऑल ठीक ठाक है, बट यहाँ पे थ्रोटलिंग नज़र आता है। उसके बाद मैंने इसे गेम टर्बो में डाला और चेक किया तो आप देख सकते हो यहाँ पे इंप्रूवमेंट हमें दिखाई देता है, जो कि काफ़ी अच्छा खासा है। एल वन का सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है और चार्जिंग स्पीड भी सही है, जो कि 32 मिनट में 34% गया है, जो कि थोड़ा और फास्ट होना चाहिए था। फिर से मैंने यहाँ पे सीपीयू थ्रोटल को रन किया है, जो कि इस बार भी रिजल्ट काफ़ी सही देखने को मिला। और यहाँ पे ये है हमारा स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप, जो कि 52 के बाद डायरेक्ट मॉर्निंग में आता है 50, यानी फुल नाइट में 2% का ही बैटरी ड्रॉप है। ये बात अलग है कि यहाँ पे मैंने सिम कार्ड नहीं डाल रखा था, बट सिम कार्ड हो या ना हो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे स्टैंड बाई आपको सही मिल जाता है। और साथ ही साथ फोटो स्टोरेज आपको अनलिमिटेड मिलेगा, तो जितना चाहो उतना फोटो अपलोड कर सकते हो गूगल फोटो ड्राइव का यूज करते हुए। बाकी यहाँ पे आपको भाई देखने को मिल जाता है डिवाइस सर्टिफिकेशन, यानी आप बैंकिंग ऐप वगैरह यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो, दिक्कत नहीं आने वाला। अनदर यहाँ पे आपको गेमिंग के अंदर 90 Fps मिल जाता है इस रोम में बाय डिफ़ॉल्ट। तो भाई अगर आप पबजी लवर्स हो, BGMI लवर्स हो, तो आपको यहाँ पे मज़े आने वाली है, क्योंकि डिफ़ॉल्ट से थोड़ा बेटर आपको यहाँ पे रिजल्ट मिलता है। ये बात अलग है कि 90 आपको एक्यूरेट नहीं मिलता है, डाउन हो जाता है जहाँ पे वार वगैरह रहता है और बाकी चीज़ें, लेकिन हाँ जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उससे तो आपको यहाँ पे बेटर रिजल्ट मिलेगा। तो ये आपके लिए एक एडवांटेज यहाँ पे जो हो जाता है, जो कि मुझे रियली में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सही लगा। बाकी वीडियो टूल बॉक्स की बात करें तो ज़्यादा कुछ यहाँ पे ऐड नहीं किया गया, वो सब कुछ आपको सिंपल मिलता है। अब एक नज़र डाल लेते हैं इसके बूट एनिमेशन पे कि क्या कुछ नया हमें नज़र आता है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है हमारा बूट एनिमेशन, जो कि देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है, काफ़ी मज़ेदार सा यहाँ पे है। तो बिल्कुल ही बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे चेंज कर दी गई है, चाहे वो अबाउट का पेज हो या फिर रिबूट मेनू वगैरह हो, ये काफ़ी सही लगा। आपका क्या ख्याल है इसके बारे में कमेंट जरूर करना। और installation guide same to same होने वाला है, wipe flash format and reboot, और आपको यहाँ पे टी डब्ल्यू आर का यूज करना है। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स का यूज कर सकते हो। और ये सेम अपडेट हमारे पोको के एम टू प्रो के लिए भी आया हुआ है, बट उसका भी ऑफिशियल टेस्टिंग चल रहा है Miui 13 और एंड्रॉयड 12 का, तो वो कंप्लीट होता है तो इस रोम का रिव्यू मैं उसके लिए भी लेके आ जाऊंगा। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगा भाई, हमारी हंड्रेड के की फैमिली कंप्लीट होने वाली है, तो आज के इस खुशी के मौके पे वीडियो शेयर करो ताकि टारगेट पूरा हो जाए। और आपको रेगुलर अपडेट चाहिए ना तो मेरे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ताकि उधर भी वीडियो दो तो आप मिस ना करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।